सो SCIENCE MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ऑल इंडिया के सभी नर्सिंग पैरामेडिकल वालों के लिए यहाँ पर रेलवे की तरफ से परमानेंट भर्ती आ चुकी है। ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन आप देख सकते हो। जून मंथ का ये नोटिफिकेशन 18 जून 2024 को ये रिलीज कर दिया गया है। सो यहाँ पर देख लेते हैं कितनी पोस्ट आपके लिए रहने वाली है। अगर आप यहाँ पर काउंट करोगे तो टोटल पोस्ट 9000 आपकी रहने वाली है, 9000 प्लस सभी डिपार्टमेंट की करके। अब यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं कि आपको फॉर्म किस प्रकार से भरना है और फॉर्म कौन-कौन भर सकता है, यानी कि एलिजिबिलिटी यहाँ पे क्या रखी गई है, सिलेक्शन आपका किस प्रकार से होगा, सैलरी आपकी कितनी रहेगी, एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, फॉर्म का फीस क्या रहेगा, इसके अलावा आपका जॉब का लोकेशन क्या रहने वाला है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर टोटल पोस्ट आपको मैं दिखा देता हूँ। पहले तो ये आपका जोन देख लो, भारत सरकार, government of India, ministry of railway, rail मंत्रालय, रेलवे बोर्ड की तरफ से ये नोटिफिकेशन, जहाँ पर साफ-साफ मेंशन किया गया है कि इसमें सभी कैटेगरीज की वैकेंसी रहने वाली है। जैसे कि जूनियर इंजीनियर हो गए, पैरामेडिकल कैटेगरी की वैकेंसी जिसमें आपका स्टाफ नर्स, नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट और इसके अलावा पैरामेडिकल के जितने भी यहाँ पर पोस्ट आती है वो यहाँ पे रहने वाली है। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, जूनियर इंजीनियर, केमिकल असिस्टेंट और इसके अलावा जो अदर सुपरवाइजर पोस्ट है इनका यहाँ पर 7900 प्लस रहने वाला है, यानी कि करीबन आप 8000 मान सकते हो। अगर आप यहाँ पे नर्सिंग पैरामेडिकल की बात करते हो तो चलिए उसका भी अपडेट मैं आपको दिखा देता हूँ। ये अलग-अलग जोन के हिसाब से भी यहाँ पर शो कर रखा है कि मुंबई जोन में कितना रहेगा, पटना में कितना रहेगा, आपके स्टेट में कितना रहेगा। पूरा नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी हो चुका है। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जून के मिड तक रेलवे का RRB STAFF NURSE का अपडेट आपको मिल जाएगा। चाहो तो आप वो वाला वीडियो भी देख सकते हो। और हुआ भी यही, जून के मिड तक आपका ये नोटिफिकेशन निकल चुका है। अब यहाँ पर पैरामेडिकल कैटेगरी का देख लो, जहाँ पर आपको 6 नंबर पे दिखाई देगा स्टाफ नर्स, ये लीजिए। छठवें नंबर पे देखो आप, स्टाफ नर्स का सबसे ज़्यादा पोस्ट यहाँ पे रहने वाला है, वो है यहाँ पर 678। बाकी अगर आप देखोगे ऑडियोलॉजिस्ट, स्पीच थेरेपिस्ट, डाइटिशियन का बहुत ही कम पोस्ट है, लेकिन स्टाफ नर्स का बहुत ज़्यादा पोस्ट है। और इसके अलावा एक और वैकेंसी है 21 नंबर पे नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट की, यहाँ पर ये आरआरबी की तरफ से रहने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखो स्पीच थेरेपिस्ट हो गया, रेडियोग्राफर हो गया, फार्मासिस्ट हो गया, फील्ड वर्कर हो गया, प्रोविजनलॉजिस्ट हो गया, डायलिसिस टेक्नीशियन हो गया, डेंटल हाइजीन हो गया, ये पूरा आप यहाँ पर देख लो। कैथ लैब हो गया, ईसीजी टेक्नीशियन हो गया, इन सभी का टोटल पोस्ट यहाँ पर रहने वाला है तेरह सौ पचास। तो आपको तो एक पोस्ट यहाँ पर चाहिए, तो आपकी तो पक्की है, बस आप सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई कर लेना। और सिलेबस क्या रहने वाला है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो आपका सीबीटी एग्जाम होगा, यानी कि कंप्यूटर बेस आपका टेस्ट होगा आरआरबी। ये देखिए आरआरबी की तरफ से ये नोटिफिकेशन आ चुका है। अब यहाँ पर देखो फॉर्म का पीस क्या रहेगा, फॉर्म कौन-कौन भर सकता है, ये नोटिफिकेशन तो आपने देख ही लिया रेलवे मंत्रालय की तरफ से, जिसमें पैरामेडिकल कैटेगरी की वैकेंसी हमने देखी है। बाकी अदर फील्ड की वैकेंसी भी है, आप चाहो तो आपके फ्रेंड सर्किल को बता सकते हो और आपके रिलेटिव को बता सकते हो। जैसे कि जूनियर इंजीनियरिंग का आप देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा पोस्ट यहाँ पे है और अलग-अलग जोन यहाँ पे रहने वाले, पटना, रांची है ना, गोरखपुर और यहाँ पर चंडीगढ़, जम्मू, अजमेर, ये अलग-अलग जोन यहाँ पे रहने वाले हैं। इसी प्रकार आपका स्टाफ नर्स का जोन यहाँ पे रहेगा। तो फॉर्म कौन-कौन भरेगा वो यहाँ पर देख लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे जीएनएम कैंडिडेट भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा बीएस नर्सिंग कैंडिडेट भी फॉर्म अप्लाई करेंगे और एमएस नर्सिंग वाले भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। GNM, BS nursing, MS nursing. Age limit का अगर हम बात करें तो कम से कम 21 होना चाहिए और अधिकतम 40 यहाँ पे होना चाहिए, यानी कि आपका उम्र 21 से 40 के बीच में होना चाहिए। वैसे आपको एज में रिलैक्सेशन भी मिला हुआ है कैटेगरी के हिसाब से, जैसे कि एस सी एस टी वालों को 5 साल का, पी डब्ल्यू डी वालों को 10 साल का। तो एज को लेकर तो कोई इश्यू आपका नहीं होने वाला। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं फॉर्म फीस की, कि फॉर्म का फीस क्या लगने वाला है। जनरल कैटेगरी का five hundred rupees, A W S का five hundred rupees, O B C वालों का five hundred rupees, S C वालों का आपका two hundred fifty, S T वालों का टू हंड्रेड फिफ्टी। तो देखो यहाँ पे फीस आपका ज़्यादा नहीं है, लेकिन सैलरी आपकी बहुत ज़्यादा है। आपको भी तो सैलरी चाहिए ना, वेतन चाहिए अच्छा वाला, तभी तो आप PERMANENT VACANCY के लिए अप्लाई कर रहे हो। सैलरी यहाँ पे सातवें वेतन के अकॉर्डिंग रहेगा, सातवें वेतन के अकॉर्डिंग आपका सैलरी रहेगा, यानी कि वही आपका, अ, पैंतालीस हज़ार से लगभग एक लाख बयालीस हज़ार ये आपका सैलरी आरआरबी में रहने वाला है, रेलवे स्टाफ नर्स में पैरामेडिकल में रहने वाला है।
और आपके लिए बेहद खुशी की बात है कि इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी अपडेट आ चुका है। ये देखिए, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। चलिए नोटिफिकेशन को एक बार अच्छे से और देख लेते हैं। अब यहाँ पर क्या सिलेबस रहेगा, फॉर्म कब से भरना है वो भी देखना इंपॉर्टेंट है। कुछ वैकेंसियों का तो डेट भी आ चुका है, यहाँ पर देख लो। सीपीओ लेयर का, आरआरबी लेयर का, ये कुछ वैकेंसी का डेट आ चुका है यहाँ पे, है ना, सुपरवाइजर का। और यहाँ पर हम पैरामेडिकल का देख लेते हैं, ये पैरामेडिकल कैटेगरी का ऑप्शन यहाँ पर दे रखा है, अच्छे से आप देख सकते हो। बाकी देखो यहाँ पे जूनियर इंजीनियरिंग का पोस्ट बहुत ही ज़्यादा है और वैसे स्टाफ नर्स का आपने देखा कि कंपैरिजन पैरामेडिकल कैटेगरी में सबसे ज़्यादा है। तो चलिए यहाँ पे पहले मैं आपको सिलेबस दिखा देता हूँ। ये लीजिए, ये आपका RRB staff nurse syllabus. देखो चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो पूरा अपडेट मिलेगा आपको। ये चैनल मेडिकल फील्ड वालों के लिए, नर्सिंग वालों के लिए है पूरा समर्पित। अब यहाँ पे microbiology, biochemistry, mental health, anatomy, physiology, चाहो तो नोट डाउन कर सकते हो, मिडवाइफरी, गायनोकोलॉजी, और आपका हो गया यहाँ पर हेल्थ, कम्युनिटी हेल्थ हो गया, फार्मेसी हो गया, हॉस्पिटल क्लिनिकल हो गया, फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग हो गया, basic information about nursing, environmental hygiene, community health nursing, और आपका फिर यहाँ पर देख लो आप नर्सिंग सब्जेक्ट के क्वेश्चन, और आपका बायोकेमिस्ट्री हो गया, मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग हो गया, इसके अलावा फार्मास्यूटिकल हो गया। मतलब आपने जो first year, second year, third year में जो पढ़ा है ना, पूरा वही रहने वाला है। ड्रग स्टोर हो गया, आपका सिलेबस इस प्रकार का, साइकोलॉजी हो गया, और कुछ यहाँ पे देखो इंडियन करंट अफेयर के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाएंगे। तो ये इस प्रकार का सिलेबस आपका रहने वाला है। अधिकतर क्वेश्चन आपके नर्सिंग सब्जेक्ट के ही रहने वाले हैं। जनरल अवेयरनेस में आपका इंडियन पॉलिटिक्स हो गया और इंडियन फेमस पैलेस तो आपको पता है सही कि इंडिया में क्या क्या फेमस है, कौन कौन सी जगह है, वो बेसिक जानकारी तो वैसे आप में है। सिविल्स का हो गया, फेमस डे और डेट होता है ना कि जो डेट होती है कि किसकी जयंती कब मनाई जाती है, है ना, जैसे एड्स दिवस कब मनाया जाता है, धूम्रपान दिवस कब मनाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट डेट आपको पता होना चाहिए। बाल दिवस कब मनाया जाता है, महिला दिवस कब मनाया जाता है, ये बेसिक जानकारी आप में होना चाहिए और अधिकतर मेडिकल फील्ड की। चलिए और भी देख लेते हैं। इंडियन इन्वायरमेंटल हो गया, लेटेस्ट देखो अगर आप बोलोगे कि सर इसके लिए आप प्रिपरेशन करवाइए तो वो भी हम करवा देंगे, लेकिन आप कमेंट में बोलोगे तब। लेटेस्ट जीके हो गया और ये जनरल अवेयरनेस में ये रहने वाला है आपका। पार्लियामेंट हो गया, रिवर हो गया, लेक हो गया, नदियाँ, झीलें, किले, इनसे क्वेश्चन बनेगा बहुत सारा। इंडियन टूरिस्ट हो गया, इंडियन आर्टिस्ट हो गया, बट इनके क्वेश्चन कम रहेंगे, अधिकतर आपके वही रहेंगे।
एच सी एफ हो गया, एल सी एम हो गया, सिंपल इंटरेस्ट हो गया, स्टॉक शेयर हो गया। तो मेरा तो यही कहना है ये एप्टीट्यूड में रहेगा आपका सत्तर परसेंट तो नर्सिंग का ही रहेगा, अगर वो कर लिया ना तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। टाइम एंड वर्क हो गया, तो ये बेसिक आपका सिलेबस रहने वाला है। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर फॉर्म कब से स्टार्ट होगा, तो ये ऑफिशियल जो वेबसाइट है आरआरबी वाला, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। यहाँ पर लिंक एक्टिवेट इसी महीने के लास्ट में हो जाएगा, है ना, और अलग-अलग जोन में आपका रहने वाला है। चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा तो जैसे लिंक एक्टिवेट होगा तो सबसे पहले आपको अपडेट मिलेगा, क्योंकि जैसे नोटिफिकेशन आया तो हमने बता दिया और कुछ ही दिनों में इसके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। बाकी चैनल सब्सक्राइब करके रखना, कुछ ही हफ्तों में इसके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं।